नमस्कार, आज का हमारा चैप्टर है क्रॉप प्रोडक्शन एंड मैनेजमेंट। इस चैप्टर को आज मैं बहुत ही सरल Hindi में आपको समझाने वाली हूँ। सबसे पहले हम बात करेंगे agriculture की। Agriculture यानी कृषि। बहुत पुराने समय में लोग जब कल्चर्ड नहीं थे, सीखे नहीं थे, तो वो इधर उधर छोटे छोटे ग्रुप्स में अपने खाने की तलाश में घूमा करते थे और खाने की तलाश करते करते कभी वो फ्रूट्स खा लेते, कभी वेजिटेबल्स खा लेते और इस तरह से उन्होंने शिकार करना सीख लिया था। बाद में उन्होंने भूमि को जोतना शुरू किया, यानी कि फसल को पैदा करना सीखा और उन्होंने चावल, गेहूं और अन्य फसलें उगाना शुरू कर दिया। इस प्रकार से कृषि यानी agriculture का जन्म हुआ। जब एक ही तरह के बहुत सारे पौधे एक स्थान पर उगाए जाते हैं तो इसे हम फसल कहते हैं, यानी कि क्रॉप कहते हैं। जैसे कि गेहूं की फसल का मतलब है कि एक खेत में बहुत सारे गेहूं के पौधे उगाना। आप बहुत सारी फसलों के नाम भी जानते होंगे, जैसे गेहूं, चावल, जौ, मक्का, बाजरा आदि। मुख्य रूप से यदि बात करें तो हमारे देश में दो तरह की फसल होती हैं। एक होती है खरीफ और दूसरी होती है रबी। खरीफ की जो फसल होती है वो वर्षा के मौसम में उगाई जाती है और इसे खरीफ की फसल बोलते हैं और यह मौसम जून से सितंबर तक इंडिया में होता है। कब से कब तक होता है? जून से सितंबर तक। इसमें हम paddy, maize, soybean, groundnut, cotton आदि उगाते हैं। जो रबी की फसल होती है वो विंटर सीजन में उगाई जाती है और अक्टूबर से मार्च तक का इसका समय होता है। कब तक होता है? अक्टूबर से मार्च। और इसके लिए हम गेहूं उगाते हैं, चना, पी यानी मटर, मस्टर्ड यानी सरसों और लिनसीड भी हम इसके लिए उगाते हैं। यानी कि हमारे देश में मुख्यतः रबी और खरीफ की फसल उगाई जाती हैं। बात आती है कि agriculture करने के लिए हमें क्या-क्या करना होता है। Agriculture के लिए सबसे पहला काम होता है प्रिपरेशन ऑफ सॉइल, यानी कि मिट्टी को कैसे तैयार करें।
मिट्टी को स्टेप बाय स्टेप तैयार करना होता है। कोई भी फसल उगाने के लिए हमें मिट्टी को पहले थोड़ा लूज़ करना होता है, जिससे कि बीज उगाएं तो उसे इजीली हवा मिल सके और वह जल्दी से पनप सके। दूसरी बात होती है सोइंग, कि बीजों को उगाया जाता है मिट्टी में। तीसरा प्रक्रिया जो होती है उसमें खाद आदि डाली जाती हैं, फर्टिलाइजर्स डाले जाते हैं, जिससे बीज को प्रॉपर न्यूट्रिशन मिल जाए। उसके बाद जो प्रोसेस आती है वो होती है इरिगेशन, यानी सिंचाई करना। उस बीज को पनपने के लिए पानी भी चाहिए होता है। फिर आता है प्रोटेक्टिंग फ्रॉम वीड्स, कि उसे खरपतवार से कैसे बचाया जाए। खरपतवार क्या होता है? खरपतवार होता है बिना चाहे अनवांटेड जो पौधे उग जाते हैं और उस पौधे से उसके न्यूट्रिएंट्स छीन लेते हैं, उसे हम वीड्स कहते हैं। तो अच्छी फसल प्राप्त करने के लिए हमें क्या करना होता है? वीड्स को हटाना होता है। वीड्स को हम मैनुअली भी हटा सकते हैं और कुछ केमिकल्स का यूज़ करके भी हटा सकते हैं। उसके बाद जब फसल पककर तैयार हो जाती है तो हम उसकी हार्वेस्टिंग करते हैं। उसके बाद आता है स्टोरेज का काम, यानी कि हम उसे कहाँ पर स्टोर करें जिससे कीड़े आदि उसे नष्ट ना कर दें। ये सारी प्रक्रिया एक अच्छी फसल को प्राप्त करने तक यूज़ में ली जाती है। आप जब बीज मिट्टी में उगाते हैं तो यह ज़रूरी होता है कि पहले मिट्टी को अनाज के आकार के अनुसार तोड़ लिया जाए, जिससे कि फसल अच्छी हो। और हम जब कृषि करते हैं, एग्रीकल्चर करते हैं, तो उसके लिए हमें कई तरह के टूल्स की ज़रूरत होती है। जब आप कहीं जाते हैं तो आपने खेतों में हल चलाते हुए किसान को भी देखा होगा। आजकल इसके लिए आधुनिक औजार आने लगे हैं, जैसे प्लाऊ है, हो एंड कल्टीवेटर। आज हम इन सब की बात करते हैं। प्लाऊ क्या है? जैसे कि पुराने ज़माने में हल होता था जो बैल से चलाया जाता था, जैसा कि मैंने आपको पिक्चर में दिखाया है। अभी वह हल ट्रैक्टर के साथ लगा हुआ आता है और पुराने टाइम से ही मिट्टी को तोड़ने के लिए इसे प्रयोग में लाया जाता था।
दूसरा जो टूल होता है वह होता है हो, और ये भी एक सिंपल टूल होता है जो वीड्स को हटाने के लिए काम में लाया जाता है और मिट्टी को लूजन करने के लिए भी काम में लाया जाता है। और यह एक लकड़ी की या आयरन की एक स्ट्रॉन्ग रॉड होती है और इसमें कुछ प्लेट्स वगैरह फिक्स होती हैं। ये भी मैंने आपको एक अपने पिक्चर में दिखाया है। एक होता है कल्टीवेटर। कल्टीवेटर जो है वो ट्रैक्टर के द्वारा खींचा जाता है और कल्टीवेटर का जब हम प्रयोग करते हैं तो इससे हमारा समय और लेबर दोनों बचते हैं। सोविंग क्या है? सोविंग जो है क्रॉप प्रोडक्शन का एक बहुत ही इम्पोर्टेंट पार्ट होता है। Before sowing good quality seeds are selected. हम उगाने से पहले अच्छे बीजों को चुनते हैं, यानी हमें अच्छी फसल मिल सके इसके लिए हम ज़्यादातर किसान जो हैं वो हाई यील्ड वाले बीज चुनते हैं ताकि उन्हें बड़ी मात्रा में फसल मिल सके। आपने कभी-कभी बीजों को पानी पर तैरते हुए देखा होगा। जो बीज पानी पर तैर जाते हैं वो इतने अच्छे नहीं होते। इस तरह से अच्छे और बुरे बीजों को हम अलग करके अपनी फसल को अच्छा बना सकते हैं। कुछ बात करें तो पुराने ज़माने के ट्रेडिशनल टूल्स की, वहाँ पर हम देखेंगे तो बैल के द्वारा हल खींचा जाता था और कुदाली या जो कुल्हाड़ी आदि जो होते हैं उनका प्रयोग किया जाता था। लेकिन अभी मैंने जैसा कि आपको पिक्चर में दिखाया है, एक सीड ड्रिल मैंने आपको दिखाई है। सीड ड्रिल का प्रयोग हम करते हैं जिससे कि हमारे बीज जो है वो आसानी से हम ज़मीन में उगा सकते हैं और एक निश्चित दूरी पर, वो एक ही दूरी पर गिरेंगे और एक ही गहराई पर गिरेंगे। ये अभी नया तरीका चला हुआ है और इसमें जो अप्रोप्रिएट डिस्टेंस है वह भी बनी रहती है। उसके बाद बीज उगाने के बाद क्या किया जाता है? एडिंग मैन्योर एंड फर्टिलाइजर्स। इसमें हम खाद कौन सी दें? खाद के लिए हमें क्या करना होता है, पता लगाना होता है कि हमारी फसल को मिनरल न्यूट्रिएंट्स जो हैं वो मिल रहे हैं या नहीं। कुछ एरिया में, in certain areas farmers grow crop after crop in the same field, एक ही फसल उगाते जाते हैं। लेकिन इससे क्या हो जाता है, इससे हमारे मिट्टी के न्यूट्रिएंट्स कम हो जाते हैं। इसलिए कुछ किसान फसल को बदल बदल कर लगाते हैं।
मैन्योर जो है, मैन्योर क्या होता है? ये ऑर्गेनिक सब्सटेंस होता है और डिकम्पोजिशन जो है उससे प्राप्त होता है। ये एनिमल वेस्ट जो होते हैं उसको जब हम डिकम्पोज कर देते हैं तो उससे मैन्योर बनता है। और कुछ जो पिट्स वगैरह बना करके उसमें हम एनिमल वेस्ट को डिकम्पोज करते हैं, उससे हमारी मैन्योर बन जाती है। वर्मी कंपोस्ट का नाम भी आपने सुना होगा, वही इसी विधि से बनाई जाती है। कुछ फर्टिलाइजर्स जो होते हैं वो केमिकल से बनते हैं, जैसे नाइट्रोजन, फास्फोरस और पोटेशियम। इनके प्रयोग से फार्मर को अच्छी फसल मिल जाती है। अगर हम ऑर्गेनिक मैन्योर का प्रयोग करते हैं तो इससे हमारी सॉइल का टेक्सचर ज़्यादा पानी को सोखने लग जाता है और सारे जो न्यूट्रिएंट्स हैं वह फसल को मिल जाते हैं। उसके बाद आती है कि हम फसल की सिंचाई कैसे करें। पौधों को जीवित रहने के लिए पानी की ज़रूरत होती है। पानी और बढ़त साथ में अच्छे फूल आएँ, फ्रूट्स आएँ और सीड्स आएँ, इसके लिए पानी की समय-समय पर ज़रूरत होती है और पानी जो होता है वो पौधे की जड़ों में सोख लिया जाता है। पानी के साथ ही हम मिनरल्स और फर्टिलाइजर्स भी उसमें मिक्स करके प्लांट को दे सकते हैं। पौधे में लगभग 90% पानी होता है और water is essential because germination of seeds does not take place under dry conditions. यदि पानी नहीं होगा तो हमारी फसल बिल्कुल भी उगेगी नहीं और हमारे बीजों की लागत जो है वो भी ख़त्म हो जाती है। The supply of water to crops at different interval is called irrigation. Irrigation किसे कहते हैं? हम जब समय-समय पर अपनी फसल को पानी देते हैं तो उसे इरिगेशन कहा जाता है। इरिगेशन की कैसे जाती है? कुछ स्थानों पर कुएँ होते हैं, कहीं पर ट्यूबवेल्स होते हैं, कहीं तालाब, झील, नदी, डैम और कैनाल से इरिगेशन की जाती है, सिंचाई की जाती है। और किसी-किसी क्षेत्र में वर्षा से भी सिंचाई की जाती है। मैंने आपको पिक्चर्स में ट्रेडिशनल मेथड्स ऑफ इरिगेशन दिखाए हैं। आप देख सकते हैं अलग-अलग तरह के, अ, मोट, मोट जिसे दिखाया है, मोट का मैंने चित्र दिखाया है। चेन पंप होता है और ढेकली के द्वारा सिंचाई की जाती है। रहट होता है, रहट में अलग-अलग तरह के डोल बंधे हुए होते हैं और उनमें पानी आता जाता है, उससे भी सिंचाई की जाती है।
बात करते हैं आधुनिक तरीकों से सिंचाई करने की। आधुनिक तरीकों में सबसे पहला होता है स्प्रिंकलर सिस्टम, और इसमें छोटे-छोटे फव्वारे लगा दिए जाते हैं जिससे कि सिंचाई होती है। उसके बाद आता है ड्रिप सिस्टम, और इसमें क्या होता है, छोटी-छोटी बूंदें जो है पौधों की जड़ों के पास गिरती रहती हैं और इससे पानी वेस्ट भी नहीं जाता है। उसके बाद आता है कि हम वीड्स से अपने पौधों को कैसे बचाएं। वीड्स यानी खरपतवार भी इसे हम बोलते हैं, अनचाहे पौधे। तो इसमें सबसे पहले हम वीडीसाइड यानी जो खरपतवार हटाने वाली दवाइयाँ हैं उनका छिड़काव कर देते हैं। और उसके बाद फसल को काटने का समय आ जाता है। जब फसल पक जाती है तो उसे काटा जाता है। काटने वाली मशीन को थ्रेशर कहा जाता है और काटने की जो प्रक्रिया होती है उसे थ्रेशिंग कहा जाता है। कई कई स्थानों पर खुद व्यक्ति भी फसल को काटते हैं। इस तरह से विनोइंग की जो प्रोसेस होती है वो भी इसमें की जाती है, यानी कि छिलकों को अलग कर दिया जाता है और अनाज को अलग कर दिया जाता है। उसके बाद हम स्टोरेज करते हैं हमारी फसल का। स्टोरेज के लिए भी मैंने आपको पिक्चर्स दिखाई हैं कि किस तरह से बोरों में भरकर और अनाज को स्टोर कर दिया जाता है। जब बड़े पैमाने पर पशुओं को पाला जाता है तो हम उसे क्या कहते हैं, एनिमल हस्बेंड्री कहते हैं। इस तरह से ये चैप्टर आपको समझ में आ गया होगा। अगर आपके कोई क्वेश्चंस हैं तो आप कमेंट सेक्शन में कमेंट करें। Thank you for watching.